Hello guys, कैसे हैं आप लोग? आप लोग देख रहे हैं Ft Thoughts. मेरा नाम है रवि कुमार एंड गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप लोगों को एक अपना online e commerce store, e commerce website बनानी है तो कैसे आप लोग मात्र 10 या 15 मिनट में अपना एक ऑनलाइन, Online Store या ऑनलाइन ECommercestore बना सकते हैं, वो भी बहुत ईजिली। सो गाइस इसके लिए आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को ये पूरा वीडियो देखना है। मैं आप लोगों को एक ऐसे अमेजिंग वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं जो कि गाइज आप लोगों को बिल्कुल फ्री में और पेड वर्जन दोनों प्रोवाइड करती है, जिसके थ्रू आप लोग अपना online e commerce store, e commerce website बना सकते हैं। तो सबसे पहले गाइज हम बेनिफिट्स जान लेते हैं Ecommercewebsite की। तो गाइज आप लोग Ecommercewebsite के थ्रू ब्रॉडर ऑडियंस तक पहुंच सकते हैं, मतलब वर्ल्ड वाइड रीच आप लोग अपनी कर सकते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी इसमें गाइस Ecommercestore में बहुत ज्यादा होती है, मेंटेनेंस कॉस्ट जो होता है वो बहुत ज्यादा लो होता है। इसी के साथ साथ बहुत इजीली आप लोग अपना एक e commerce store, e commercewebsite start कर सकते हैं। और गाइस ये हमेशा ओपन रहता है अनलेस आपकी दुकान की तरह, जो कि कुछ टाइम तक बंद रखना पड़ता है, बट ये Online Store आप लोगों का हमेशा ओपन रहता है। तो गाइस ये कुछ इसके बेनिफिट्स हैं। तो आप लोग अब सोच रहे होंगे गाइस कि कौन सी बेस्ट थीम है या बेस्ट प्लगइन है जिसके थ्रू आप लोग अपना Ecommercestore बना सकते हैं। तो गाइस इसका भी मैं आप लोगों को आंसर देने वाला हूं। और गाइस इस वेबसाइट का नाम है Themehunk. तो Themehunk लिख के आप लोगों को सिंपली गूगल पे सर्च कर देना है, जैसा कि देख सकते हैं Themehunk डॉट कॉम। इस वेबसाइट पे आप लोगों को विजिट कर लेना है गाइस। और यहाँ पे आप लोगों को guys thousand of pre made themes plugins आप लोगों को मिल जाते हैं, जिसको आप लोग यूज कर सकते हैं अपनी एक अमेजिंग वेबसाइट बनाने के लिए। और गाइज ये सारे theme and plugins ready to import होते हैं, 200 से ज्यादा आप लोगों को थीम यहाँ पे मिल जाएंगे गाइज। इसी में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ शॉप मेनिया के बारे में। शॉप मेनिया गाइज एक ऐसा थीम टेम्पलेट्स है जिसमें आप लोगों को गाइज बहुत सारे वैरायटी ऑफ टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, वो भी रेडी टू इंपोर्ट, जिसमें आप लोग अपना एक ऑनलाइन Ecommercestore बना सकते हैं। गाइज देख सकते हैं कितने सारे कैटेगरीज आप लोगों को इसमें मिलते हैं। अब गाइज आप लोगों का कोई भी एक टॉपिक हो, लेट सपोज आप लोगों का एक ऑर्गेनिक फूड से रिलेटेड कोई टॉपिक हो, या ग्रोसरी स्टोर आप लोग ओपन करना चाहते हैं, या ज्वेलरी स्टोर, या फ्लिपकार्ट जैसी कोई एक वेबसाइट आप लोग बनाना चाहते हैं, तो सारे ऑप्शंस आप लोगों को गाइज यहाँ पे मिल जाते हैं। आप लोग देखें यहाँ पे कैटेगरी में तो गाइज आप लोगों को देख सकते हैं कितने सारे कैटेगरी मिल जाते हैं जिसका आप लोग यूज कर सकते हैं। और गाइज बहुत सारे, अ, वेबसाइट बिल्डर्स के साथ ये थीम वर्क करती है, जैसा कि एलिमेंटर, गुटेनबर्ग जैसे बड़े वेबसाइट बिल्डर के साथ आप लोग यहाँ पे इसका यूज कर सकते हैं। सो गाइज देख सकते हैं अगर मैंने यहाँ पे ग्रोसरी से रिलेटेड एक थीम सेलेक्ट की तो यहाँ पे कितने सारे ग्रोसरी से related, vegetable, fruit shop, grocery store जैसे रिलेटेड बहुत सारे टेम्पलेट्स हमारे सामने आ गए।
तो गाइस कुछ इस तरीके से यहाँ से आप लोग टेम्पलेट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि गाइस यहाँ पे आप लोगों को फ्री एंड paid दोनों तरीके के टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, वो आपके ऊपर है कौन सा आप लोगों लोगों को लेना है। बट मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि अगर आप लोग अपना एक ऑनलाइन ECommercestore बना रहे हैं तो आप लोग प्रो टेम्पलेट लें या प्रो थीम लें, क्योंकि उसमें आप लोगों को कस्टमाइजेशन की गाइस अनलिमिटेड चांसेस मिलते हैं। और गाइस बहुत इजीली आप लोग अपने अकॉर्डिंग कोई भी थीम कोई भी टेम्पलेट को कस्टमाइज कर सकते हैं। और अगर आप लोग देखें गाइस तो कितने अच्छे से ये सारी चीजें वर्क करती हैं। लेट सपोज मैंने कोई भी एक आइटम सेलेक्ट किया, उसे कार्ट में ऐड कर लिया और देख सकते हैं क्वांटिटी भी मैंने बढ़ा दी। अब जैसे ही मैं इसे कार्ट में ऐड करूंगा तो ये कार्ट में ऐड हो जाएगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और इसके बाद गाइज आप लोग क्या कर सकते हैं, चेकआउट के बटन पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को ये सारी चीजें इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आप लोग देखें कि कितना स्मूथली सारी चीजें वर्क करती हैं इस टेम्पलेट में। और ये टेम्पलेट आप लोगों को मिल सकता है बहुत आसानी से। आप लोग देखें तो यहाँ पे कूपन कोड का भी यहाँ पे ऑप्शन है, जो कूपन कोड आप लोग डाल के चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे कितना ज्यादा ऑप्शन आप लोगों को कितना ऑफ मिल रहा है। सो अब गाइस बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में कि कितना प्राइसिंग इसका है। तो मैं प्राइसिंग के बटन पे क्लिक करूंगा तो दो ऑप्शन मिलते हैं, एनुअल या लाइफ टाइम। तो आप लोग गाइस अपने अकॉर्डिंग चुन सकते हैं। मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि एक बार आप लोग इसमें इन्वेस्ट करिए, लाइफ टाइम वाली थीम आप लोग लीजिए। दोनों के प्राइसिंग आप लोगों के सामने है, जिसमें गाइस पहला जो प्राइसिंग है वो एक वेबसाइट के लिए वर्क करेगा और जो दूसरा है गाइस उसमें काफी सारी वेबसाइट्स आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके से यह सारी चीजें काम करती हैं। और यहाँ पे थीम की बात करें तो देख सकते हैं कुछ फ्री थीम्स भी आप लोगों को मिल जाती हैं जिसका आप लोग यूज कर सकते हैं अपनी वेबसाइट बनाने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि Themehunk पे आप लोगों को सिर्फ paid थीम ही मिलती है, फ्री थीम भी मिल जाती है। तो मैं जल्दी से लॉग इन कर लेता हूं और मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि मैंने कौन सी थीम यहां से परचेज की हुई है पूरे एक साल के लिए। तो देख सकते हैं गाइस the shop mania pro theme मैंने यहाँ पे गाइस परचेज किया है पूरे एक साल के लिए। 10 वेबसाइट्स तक मैं इसमें यूज कर सकता हूँ और देख सकते हैं ये मेरा प्लगइन है। इसे मैं क्या करूंगा, सिंपली यहाँ पे इसे डाउनलोड कर लूंगा गाइस। और डाउनलोड करने के बाद अब हम चलेंगे अपने WordPress के डैशबोर्ड में और मैं आप लोगों को सारी चीजें लाइव करके दिखाने वाला हूं। तो देख सकते हैं मैं अपने डैशबोर्ड में आ गया। अगर अभी आप लोग मेरी वेबसाइट देखें तो ये बिल्कुल खाली है, इसमें कुछ भी एडेड नहीं है। तो अब अगर आप लोगों को इसमें कुछ ऐड करना हो या थीम इंस्टॉल करनी है तो कैसे करेंगे, सबसे पहले प्लगइन्स में जाएंगे और अपलोड प्लगइन के बटन पे क्लिक कर देंगे और जो Themehunk पे हमने जो प्लगइन डाउनलोड किया था उसे हम सिंपली लाके यहाँ पे ओपन कर लेंगे या इसे अपलोड करके इंस्टॉल नाउ के बटन पे क्लिक कर देंगे। तो गाइस ये जो प्रोसेस है वो चालू हो जाएगी। सो गाइस अगर आप लोग अभी देखें तो जो मेरा प्रोसेस है वो चल रहा है और जैसे ही कंप्लीट होता है तो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सो गाइस अब देख सकते हैं जो मेरा प्लगइन है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो अब आप लोगों को क्या करना है गाइस, अब आप लोगों को सिंपली एक्टिवेट प्लगइन के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग एक्टिवेट प्लगइन के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों का जो प्लगइन है वो देख सकते हैं सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। अब गाइज आप लोग अपने इस डैशबोर्ड को एक बार रिफ्रेश करेंगे और इसके बाद गाइज आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को अपीयरेंस वाले सेक्शन में जाना है। थीम में देख सकते हैं गाइज ऐड न्यू थीम के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है T H space shop mania. आप लोग स्पेलिंग देख सकते हैं गाइस, सेम स्पेलिंग लिखेंगे तभी ये थीम आएगी, जैसा कि देख सकते हैं टी एच स्पेस शॉप मेनिया। तो ये आप लोगों को देख सकते हैं ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो चुकी है। अब आप लोगों को क्या करना है गाइस, लाइसेंस के बटन पे क्लिक करना है और लाइसेंस के बटन पे क्लिक करने के बाद एक बार वेरीफाई कर लेना है कि आप लोगों का जो प्रो लाइसेंस है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है कि नहीं। सो गाइस अब देख सकते हैं जो मेरा लाइसेंस है वो वैलिड दिखा रहा है, एक्टिव दिखा रहा है। तो अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब इसके बाद गाइस हमें जाना है शॉपमेनिया ऑप्शंस में या डेमो इंपोर्ट साइट्स में और यहाँ पे व्यू ऑल स्टार्टर साइट्स के बटन पे हमें क्लिक कर देना है और आप लोगों को यहाँ पे वेबसाइट बिल्डर चुन लेना है। तो मैं एलिमेंटर रहने दूंगा। और इसके बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं फ्री और paid दोनों थीम है। अब जो भी थीम आप लोगों को चाहिए उसे आप लोग यूज कर सकते हैं। सो लेट सपोज अगर हमें ग्रोसरी स्टोर बनाना है तो हम ग्रोसरी स्टोर वाले थीम को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि ये मेरे को बेस्ट लग रही है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑप्शन आ गया और यहाँ पे कंटिन्यू का बटन है तो इस पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। और इसके बाद गाइज यहाँ पे फिर से बिल्ड माई साइट के बटन पे क्लिक कर देना और ध्यान रखना है कि ये चारों चीजें टिक रहे हैं या ग्रीन साइन वहां पे बना रहे हैं। इसके बाद बिल्ड माई साइट के बटन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों की साइट रेडी होने लगेगी। जैसे ही रेडी होती है तो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सो गाइस जैसा कि देख सकते हैं हमारी वेबसाइट रेडी हो चुकी है। अब दो ऑप्शन हमें मिल रहे हैं, customize and view your site. तो व्यू योर साइट के बटन पे क्लिक करके हम देख सकते हैं कि पूरा जो टेम्पलेट था ऑटोमेटिकली यहाँ पे इंस्टॉल्ड हो चुका है। बहुत ही इजीली हमने इसे इंस्टॉल कर लिया। अब हम इसे कस्टमाइज करने वाले हैं तो कस्टमाइज के बटन पे मैंने क्लिक किया और गाइज यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो एलिमेंटर वेबसाइट बिल्डर यहाँ पे ओपन हो गया और एलिमेंटर के थ्रू हम बहुत ही इजीली अपने वेबसाइट को कस्टमाइज कर सकते हैं। और हमारे पास यहाँ पे प्रो थीम है गाइज, तो यहाँ पे जो कस्टमाइजेशन है वो बहुत ज्यादा ईजी हो जाता है। सिंपली आप लोगों को वहां पे क्लिक करना होगा और वो अपने आप ही आप लोग जो चीजें ऐड करेंगे वो होती रहेगी। जैसा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, देख सकते हैं अगर आप लोगों को फ्रंट पेज पे कुछ भी चेंजेस करने हो, लेट सपोज मेरे को डेली ग्रोसरी की जगह अपने वेबसाइट का नाम या अपना नाम लिखना हो तो मैं लिख सकता हूँ। लेट सपोज मैं Ft Thoughts लिख देता हूँ। इसके बाद फ्रेश एंड हेल्दी को मैं ऐसे ही रहने दूंगा या इसे भी चेंज कर सकता हूँ, डजेंट मैटर। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ द ग्रोसरी शॉप। अब इसके बाद गाइज नीचे वाली लाइन भी मैं चेंज कर सकता हूँ। तो मतलब आप लोग जिस चीज को चेंज करना चाहें कर सकते हैं बहुत ही इजीली। फ्री थीम में कुछ लिमिटेशंस होती है, बट अगर आप लोग एक प्रो थीम लेते हैं तो आप लोग यहाँ पे जो मर्जी वो चेंज कर सकते हैं विदाउट किसी भी लिमिटेशन। आप लोगों को सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। देख सकते हैं गाइस जो जो चीजों पे आप लोग क्लिक करेंगे उसे आप लोग चेंज कर सकते हैं। तो गाइस ये बहुत अच्छी एक चीज हमें मिल जाती है। और इसके बाद आप लोग प्रोडक्ट्स वगैरह कैसे ऐड करेंगे वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। इसी के साथ साथ वर्ड्स वगैरह, कलर वगैरह, फॉन्ट साइज, सारी चीजें आप लोग चेंज कर सकते हैं। सारी चीजें आप लोगों के हाथ में है। तो मैं आप लोगों को गाइस कुछ चीजें चेंज करके दिखाने वाला हूँ। और अगर आप लोगों को गाइस सारी चीजें जाननी है कि कैसे करते हैं तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा।
उसके लिए मैं आप लोगों को एक अलग से वीडियो बना दूंगा। सो देख सकते हैं गाइस जो चीजें हमने अभी चेंज की थी वो लाइव नहीं हुई है क्योंकि मैंने उसे अपडेट नहीं किया है। अब मैं सिंपली से यहाँ से अपडेट करूंगा और इसके बाद गाइज मैं यहाँ पे आके क्या करूंगा, एक बार यहाँ पे पेज को रिफ्रेश कर दूंगा। तो जैसे ही मैंने पेज को रिफ्रेश किया तो आप लोग देख सकते हैं गाइज जो जो चेंजेस मैंने किए थे सारी चीजें यहाँ पे लाइव हो चुकी हैं। और इसके बाद गाइज हम क्या करेंगे, कुछ और चीजें अगर हमें चेंज करनी हो, लेट सपोज अगर हमें ये इमेज चेंज करनी हो तो सिंपली हम पेंसिल के आइकन पे क्लिक करेंगे। देन इसके बाद यहाँ पे चेंज इमेज करके जो भी इमेज हमें अपलोड करनी है, अगर आप लोगों के पास कोई कस्टम इमेज है तो उसे आप लोग लगा सकते हैं। तो गाइज बहुत इजीली सारी चीजें यहाँ पे वर्क करती है, ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। बहुत इजीली आप लोग कोई भी चीजों को कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं, किसी भी प्रोडक्ट को ऐड या रिमूव कर सकते हैं, उसका प्राइस वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो बहुत इजीली ये सारी चीजें वर्क करती हैं। और मैं आप लोगों को कुछ और चीजें अगर दिखाना चाहूँ जो कि आप लोग बैकएंड से कर सकते हैं तो वो कौन-कौन सी चीजें हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपने डैशबोर्ड में जाना पड़ेगा। डैशबोर्ड में आने के बाद गाइज लेट सपोज अगर हमें यहाँ पे बैकएंड से कोई चीजें ऐड करनी हो, लेट सपोज अगर हमें कोई प्रोडक्ट्स वगैरह रिमूव या ऐड करना तो वो कैसे करेंगे। इसके बाद प्लगइन्स वाले सेक्शन में अगर आप लोग एक बार जाते हैं तो यहाँ पे जो रिक्वायर्ड प्लगइन्स होते हैं गाइज वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल्ड हो जाते हैं जब हम अपना थीम यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं। तो इनमें से किसी को आप लोगों को छेड़ना नहीं है, सारी चीजों को ऐसे ही रहने देना है। और इसके बाद गाइज यहाँ पे सेटिंग पे अगर आप लोग क्लिक करते हैं तो कुछ चीजें यहाँ पे आप लोगों को बताई भी गई होती है कि how to add search bar in your theme. तो ये सारी चीजें आप लोग यहाँ से देख के भी ऐड कर सकते हैं। तो Themehunk आप लोगों को इतना ज्यादा क्लैरिटी प्रोवाइड करता है, इतनी ज्यादा हेल्प प्रोवाइड करता है कि आप लोग guys simply without coding knowledge या जीरो कोडिंग नॉलेज के साथ अपना एक ऑनलाइन ECommercestore बना सकते हैं और बहुत ही इजीली उसे रन कर सकते हैं गाइस। और इस टाइम पे अगर आप लोग एक ऑनलाइन ECommercestore बनाने की सोच रहे हैं तो Themehunk से अच्छा ऑप्शन आप लोगों को नहीं मिलेगा। आप लोगों को गाइस बहुत ही इजीली Themehunk ये चीज प्रोवाइड कर देता है कि आप लोग अपना एक ऑनलाइन ECommercestore बनाओ, उसे रन करो और उसके थ्रू आप लोग अपनी अर्निंग स्टार्ट करो। तो गाइस बहुत ही इजीली आप लोग ये सारी चीजें कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं गाइस बहुत ही इजीली आप लोगों को Themehunk ये ऑप्शन प्रोवाइड करता है कि कैसे आप लोग कौन-कौन से चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ पोस्ट हैं, अगर आप लोग उसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। इसके अलावा गाइस वू कॉमर्स की प्लगइन भी यहाँ पे इंस्टॉल्ड हो जाता है जिसके जरिए आप लोग अपना एक ऑनलाइन ECommercestore चला सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं इसे। मैं आप लोगों को अभी ये वाला प्रोसेस नहीं दिखा रहा हूँ वरना वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो गाइज मैंने आप लोगों को एक पूरा ऊपर से ओवरव्यू दे दिया कि कैसे आप लोग Themehunk को इंस्टॉल कर सकते हैं, कैसे उसे डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे आप लोग अपना वेबसाइट का कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो गाइज जल्दी से जाइए Themehunk डॉट कॉम पे, वहां पे 10 ऑपमेनिया थीम डाउनलोड करिए, उसके बाद उसे WordPress में इंस्टॉल करिए और इसके बाद अपना एक ऑनलाइन ECommercestore जल्दी से क्रिएट कर लीजिए। सो गाइज आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अब अगर आप लोगों को यहाँ पे लोगो वगैरह चेंज करना हो तो कैसे करेंगे देख सकते हैं गाइज, बहुत ही इजीली आप लोग साइट आइडेंटिटी में जाके अपना लोगो वगैरह चेंज कर सकते हैं, मेन मेन्यू वगैरह चेंज कर सकते हैं। इमेजेस मैंने आप लोगों को बता ही दिया था, टेक्स्ट मैंने आप लोगों को बता दिया था, कलर वगैरह देख सकते हैं बैकग्राउंड का, आप लोग उस बैकग्राउंड में अगर आप लोग इमेज या कलर लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। सो गाइज आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अब अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then good bye.